सरफा एजिंसियों को उप्योग करना आवाज को बंद करने का अब इस देश के सामने समधान ये की है कि अगर मोती जी को हटाया नहीं जाता है तो अब इस देश के लोगतंत्रों सम्विधान को नहीं बचाया जा सकता अगर वो दुबारा जीत करके आते हैं तो साइद अभी डर डर करके पीछे से हमला हो रहा है कल सर्याम वो मंजर इस देश को देखना पड़ेगा जिसकी हम किसी भी तरह से उमिद नहीं करते हैं हम तो अफिशिली कह रहे हैं कि हमारा पोस्टर ही है कारण क्या है कि पोस्टर देख रहे हैं लोगों के दिलों को नहीं देख रहे हैं लोग इतने हथात हैं मानने मोदी जी के पॉलिसी के कारण उनका बेरोजगारी के ऊपर कोई काम नहीं हुआ बेरोजगारी बढ़ती ज पिटोल के दाम असमान चुह रहे हैं, गैस के दाम असमान चुह रहे हैं, मतलब आज आम आदमी का जीवन जो है नरक बना हुआ है, क्योंकि उसकी कमाई बढ़ी नहीं, खर्चा बहुत बढ़ गया, तो मुझे लग रहा है कि माने मोदी जी को देखना चाहिए, यह पोस्टर अरे, 2014 से पुरा देश, एक ही बात कहा रहा है, मोदी लाओ देश बचाओ, मोदी लाओ देश बचाओ, लेकिन यह जो ब्रष्टाचार में घ्रेव हो लोग है, जिन पर जाच एजंसिय अपना काम कर रही है, जो ब्रष्टाचार में लिपता है, यह कहते हैं, मोदी देश की जनता देगी, अगर आपने दम था, अपने नाम लिखते, पिंटरस का नाम लिखते, तो बताते हैं, यह पोस्टर अभडे लगाए, तो यह आपकी च्टपटाहट ज्यादा दिन चलने वाली नहीं, ठीक बात है, सामने आए आमादी पार्टी, इतने लोग पकड़े गए हैं, इतने पोस्टर पकड़े गए हैं, अब वो कहते हैं, हमें कंटेंट से प्रॉब्लम नहीं है, मोदी हटाओ, देश बचाओ, आप कहना चाहते हो, कहो ना जंतर मंतर पे जाके, नीचे लिखो आम आदमी पार्टी, क्यों छुपकर वार करना चाहते हो, प पोस्टर छाप रहे हैं, तो क्या गैर संबेधानी, गैर तरीके से, गैर कानूनी रूप से काम करने के लिए हम इलाव कर दें, यह बिल्कुल गलत है,